आज के दिन क्या करना है और किन-किन बातों का ख्याल रखना है तो चलिए जानते हैं आज कैसा रहेगा आपका भागिया मीश राशे बिजनस में लाब मिलेगा यात्रा का सैयोग बनेगा पारिवारिक जीवन में शान्ती बनी रहेगी उपाय हनुमान जी को सिंदूर भेट करे व्रिशब राशे कारोबार में लाब मिलेगा संतान की उन्नती देखकर मन प्रसन्न होगा समान में सम्मान बढ़ेगा उपाय, हन्मान जी को भूंदी का प्रसाद अर्पित करें मिथुन राशे, सैयोगियों का साथ मिलेगा ससुराल पक्ष से तनाव बढ़ सकता है सेहत का खास ख्याल रखें उपाय, आप आज सुबह शाम हन्मान चालीसा का पात करें करक राशे, सरकारी शेत्र की काम में सफलता मिलेगी, संतान पक्ष से लाव मिलेगा बाड़ी और क्रोध पर संयम रखें उपाय, ओम, क्रांग, क्रीम, क्रॉव, सह, भौमाय, नमख कजब करें सिंग राशी, सफलता की संकेत हैं, माल सम्मान में विद्धी होगी, विष्टों का ध्यान रखेंगे उपाय, सूर्य देव को कुम-कुम मिश्रत जल से अर्ध प्रदान करें कन्या राशी, कामकाज में ढिलाई वा लापरवाही ना बढ़ते, सोच विचार करके ही निर्णेले, नीती नियम के अनुसार कारी करें उपाय, लक्ष्मी जी को खीर का भोग लगाए तुला राशी, कारोबार में फोकस रखे, वैवाहिक जीवन में प्रेम और तालमेल बना रहेगा धन धान्य में इजाफा होगा उपाय, गडेश जी को लड़ू का भोग लगाए रिश्चिक राशी, नौकरी में कुछ नई जिम्मेदारी दी जा सकती है जीवन साथी और भाई बहनों के साथ तालमेल बना रहेगा पैत्रिक कार्यों को तेजी से पूरा करेंगे उपाय, घीक दीपक जलाकर हनबान चालीसा का पार्ट सुबह शाम करें धन राशी, धन प्राप्ति के योग हैं विरोधी से सतर करही भर्म और आध्यात्म में रुच्ची बढ़ेगी मकर राशी, ध्यापार में तरक्की के अफसर प्राप्तोंगे परिवार के छोटे सदस्यों के साथ अच्छा समय बीतेगा पसा हुआ पैसा वापस मिल सकता है उपाय, हनुमानास्टक का पार्ट सुबह शाम करें लाबकारी रहेगा कुम्भ राशी, सिख्षा के शित्र में लाब मिलेगा कारोबार में आपको आज लाब मिलेगा भाई बैनों के साथ अच्छा समय वीतेगा उपाय, मातल लक्षमी की पूजा करें मीन राशी, कारोबार में चल रही समस्या दूर होगी मानसंबान की प्राप्ति होगे सेहत में सुधार होगा उपाए हनुमान 40 का पाट करें आज के राशिफल में बस इतना ही कल लेकर फिर हाजिर होगे कल का राशिफल तब तक के लिए दीजिया अनुमति नमस्कार